Good morning students. Today we will learn the pocket money part six. तो <clears throat> ऑलरेडी हम सब देखे हैं कि इसमें ये एक प्ले है, इसमें एक फादर और सन की कॉन्वर्सेशन हो रहे हैं। तो किस बारे में ना, रिपोर्ट कार्ड के ऊपर, रिपोर्ट कार्ड के ऊपर कॉन्वर्सेशन चल रहा था। तो फादर यहाँ पे देखो, फादर प्लीज्ड हो जाता है because the report card was very much interesting. Actually the report card is says that जो अर्नेस्ट है, Ernest result was very good और even Ernest himself shocked about his report card. अपने रिपोर्ट कार्ड पे शॉक्ड हो जाता है क्योंकि उसको खुद बिलीव नहीं होता है कि इतना नंबर वो कैसे लाए। और उसके पिताजी बहुत खुश होते हैं, वो सोचने लगते हैं कि वाह मेरा बेटा <clears throat> तो अब अपने काम को समझने लगे हैं कि उसके जो स्टडी के ऊपर सीरियस हो रहे हैं। तो ये सब बातें हो रहे थे। उसी टाइम क्या होता है, अंकल टॉम जो है वो एंटर करते हैं रूम पे। ठीक है, अंकल टॉम रूम, रूम पे एंटर करते हैं। देखो तो ये चैप्टर ऑलरेडी हम सब पढ़े हैं, ये पेज अब आगे से पढ़ते हैं। यहाँ पे क्या देख रहा है, यहाँ पे पिक्चर में here you can find out in the picture that in a pleasing manner Ernest father give him half of crown, कि हाफ ऑफ क्राउन उसको देते हैं किस लिए ना, ताकि वो मतलब एज ए रिवॉर्ड, ठीक है। और कहते हैं कि इसको फालतू में स्पेंड मत करना। अब देखो अर्नेस्ट कहते हैं thank you dad, takes coin just as the door opens to admit uncle Tom. और उसी टाइम क्या होता है, यहाँ पे ब्रैकेट में ये क्यों दिया गया है, यहाँ पे तुम्हारे दिमाग में एक सवाल आ रहा है कि ये क्यों दिया गया है। This is given for those, this is the instruction given और या फिर the situation how the play will, um, how the play will proceed to the next, uh, जो लेवल है उसमें जाने के लिए, uh, यहाँ पे अंकल टॉम जो है उसको एंट्री करना है, तो उसका एक डायरेक्शन दिया गया है। तो थैंक यू डैड, तो उस time takes the takes coin, तो जिस टाइम वो अर्नेस्ट कॉइन को ले रहे थे ठीक उसी समय as the door opens to admit uncle Tom, उसी टाइम दरवाजे ओपन हो जाते हैं और अंकल टॉम एंटर करते हैं रूम पे। मतलब यहाँ पे जो लोग, जो बच्चे इस प्ले का, प्ले को परफॉर्म करेंगे स्टेज में, वो क्या होगा, <clears throat> वो इस सिचुएशन को अपने दिमाग में रखेंगे कि किस टाइम अंकल टॉम की एंट्री होगा। तो अंकल टॉम आके बोलते हैं good evening, I hope I am not too early. Good evening, मुझे लगता है मैं बहुत जल्दी नहीं आ गया। मतलब फादर और बेटे की कॉन्वर्सेशन मुझे लगता है कंप्लीट हो चुका होगा। फादर बोल रहा है you are just in time to see Ernest report. बोल रहे अरे नहीं नहीं, तुम जल्दी नहीं, तुम एकदम सही टाइम पे आए हो।
तुम एकदम सही टाइम पे आए हो। देखो अर्नेस्ट रिपोर्ट कार्ड, अर्नेस्ट की रिपोर्ट देखो तुम, मतलब you will feel proud of him, तुम देखोगे तो प्राउड फील करोगे। Sit down and take a look at that. अरे बै-, बैठो यहाँ पे, मतलब यहाँ पे अंकल टॉम कौन है ना, अर्नेस्ट के पिताजी के भाई होगा, तो बोल रहे हैं अरे यहाँ पे बैठो और देखो। Take a look at that, take a look at that means at the report card, look at the report card. I bet you never got one like it. मुझे आशा है, आई बेट मतलब मैं शर्त लगा सकता हूँ, you never got one like it मतलब you never got such a report card in your whole life, ठीक है, in your whole school life. तुम अपने स्कूल लाइफ में तुम्हें, मुझे, मैं बेट लगा सकता हूँ, अर्नेस्ट के पिताजी अपने भाई को बोल रहे हैं, मतलब अंकल टॉम को, मैं तुमसे शर्त लगा सकता हूँ कि ऐसा रिपोर्ट कार्ड तुम्हें पूरे स्कूल लाइफ में नहीं मिला। I bet you never got one like it. Got one means यहाँ पे that report card like it, एक, एक ऐसा रिप-, रिपोर्ट कार्ड इस तरह का, लाइक इट मीन्स जैसे अर्नेस्ट को जिस तरह के रिपोर्ट कार्ड मिले हैं, तुमको इस तरह से एक कोई एक रिपोर्ट कार्ड कभी नहीं मिला। मैं तुम्हें बेट लगा सकता हूँ। <laughs> मतलब थोड़ा मजाक कर रहे हैं, मजाक नहीं एक्चुअली, इस, इतना अच्छा रिजल्ट अंकल टॉम कभी नहीं किए हैं। अंकल बोल रहे हैं I wondered why you were throwing half crowns about. मुझे, मैं तो बस ये सोच रहा हूँ, I wondered why you were throwing half crowns about. मुझे, मैं बस ये सोच रहा हूँ कि तुम हाफ क्राउन मतलब बर्बाद क्यों किए। How you throwing half crown about मतलब किस वजह से तुम हाफ क्राउन, हाफ क्राउन को थ्रो कर, यहाँ पे थ्रो कर देना, थ्रोइंग मतलब नहीं है, तो ऐसा नहीं है कि फेंक दिए, यहाँ पे बर्बाद कर दिए, क्यों इसको पैसे की रिवार्ड दे रहे हो। टेक्स रिपोर्ट्स, और वो ये कहते कहते रिपोर्ट कार्ड को लेते हैं। Sits in arm chair, arm chair में बैठते हैं। पुट्स ऑन हिज स्पेक्टेकल्स, अपने चश्मे को पहनते हैं। And looks quickly down the paper, और उस पेपर को देखते हैं, मतलब यहाँ पे रिपोर्ट कार्ड को। फादर बोल रहे हैं वेल, अच्छा। अंकल बोल रहे हैं you are right by Jove. Well, well मतलब यहाँ पे देखो क्या सब ठीक है, मतलब how is the report card. Father पूछ रहे हैं कि सब कुछ ठीक है ना, मतलब what you find, if you find the numbers of the report card then you will also be pleased, तुम भी खुश हो जाओगे, क्या मैंने सही कहा ना। तो ये सब चीजें यहाँ पे इस वेल वर्ड से पता चलते हैं। अंकल बोल रहे हैं, मतलब uncle Tom, you are right by Jove. By Jove means by Jesus, ठीक है, मतलब भगवान के नाम पे। अरे यार सही सही तो बता रहे हो तुम।
I never did, मैंने ऐसा कभी नहीं किया। मतलब I never make such a result, I never had such a result, मेरे पास ऐसा रिजल्ट कभी नहीं आया था, मतलब इतना अच्छा रिजल्ट मैंने कभी नहीं किए थे। अब टू अर्नेस्ट, अर्नेस्ट को बोल रहे हैं, seems to me young man you have turn into a bookworm, what's happened to you. अब अर्नेस्ट की तरफ घूमते हैं और कहते हैं, सीम्स टू मी मतलब इट सीम्स टू मी, मुझे ऐसा लग रहा है, यंग मैन, यंग मैन कौन है ना, यहाँ पे अर्नेस्ट को बता रहे हैं, ठीक है, अर्नेस्ट को बोल रहा है अरे यंग मैन मुझे, मुझे तो ऐसा लग रहा है you have turn into a bookworm. अब bookworm, what is bookworm? Bookworm means the worm that, actually bookworm का मतलब होता है the students who watch, who spend lots of time और who devoted themselves in their study, जो स्टडी में अपने आप को पूरी तरह से डिवोटेड होते हैं, जो एकदम बुक को लेके पढ़ रहे हैं, दिन रात पढ़ाई करते हैं, ठीक है, उसको कहते हैं बुक वर्म, मतलब, अ, किताब की कीड़े बन जाना। You have turn into a bookworm, what's happened to you, क्या हुआ है तुम्हें, मतलब तुम पूरी तरह से तुम्हारा रिजल्ट देख के लग रहा है तुम एकदम बुक वर्म हो गए हो, एक्चुअली क्या हुआ है तुम्हें, व्हाट्स द, व्हाट्स हैपेंड टू यू, मतलब ऐसा तो होना नहीं चाहिए, जिस तरह के तुम बच्चे हो ये तो नामुमकिन है, लेकिन तुम्हारा रिजल्ट देख के लग रहा है तुम एकदम, अ, किताब के कीड़े बन गए हो, मतलब दिन रात पढ़ाई किए हो। अर्नेस्ट अनकंफर्टेबली, अनकंफर्टेबली मतलब he was not feeling comfortable, क्योंकि एक्चुअली तो वो ऐसा नहीं हुआ है ना। बोले don't know I am sure uncle, बोले वो, वो क्या कह रहा है अर्नेस्ट, बोले आई डोंट नो अंकल के I have turn myself into a bookworm और not, I am sure uncle, बोले मुझे मालूम नहीं, मैं श्योर हूँ, I am, I don't know कि I have turn myself into a bookworm और नॉट। फादर बोल रहे हैं, father he is begun to realise the value of work, I hope. अब उसके पिताजी उसका Explanation दे रहे हैं, मुझे आशा है, I he is begun to realise, वो रियलाइज करना शुरू किए, वो अपने मन में इस चीज को समझने लगे, the value of work, the work की जो वैल्यू है, काम की वैल्यू, ये समझने लगे, आई होप, मुझे आशा है। लुक्स एट द वॉच, और इसी टाइम कहते कहते वो अपनी घड़ी की तरफ देखते हैं, रिस्ट वॉच की तरफ। Look here, you must excuse us a few minutes, अरे मुझे थोड़ी देर में, कुछ मिनट के लिए माफ करना, मुझे कुछ मिनट के लिए कुछ काम है। Thomas, I want Ernest to help me get some letters off.
थॉमस, थॉमस कौन है? हो सकता है टॉम को ही, टॉम का फुल नेम थॉमस होगा। Thomas, I want Ernest to help me get some letters off. Thomas, मुझे अर्नेस्ट की, अर्नेस्ट को थोड़ी देर के लिए ले जाना पड़ेगा। And the post goes at seven fifteen. कुछ लेटर्स के लिए help me get some letters off, कुछ लेटर्स लाने के लिए मुझे थॉमस की हेल्प चाहिए। सो तुम एक काम करो, तुम यहाँ पे बैठ के थोड़ी देर देखो, उसका रिपोर्ट कार्ड देखो, तब तक हम दोनों ये काम निपटा के आ रहे हैं। And the post goes at seven fifteen, क्योंकि पोस्ट सेवन फिफ्टीन में चले गए हैं, तो इसी वजह से मुझे अर्नेस्ट को थोड़ा ले जाना पड़ेगा। तो थॉमस, मैं अर्नेस्ट को ले जा रहा हूँ थोड़ी देर। अब पिताजी बहुत खुश हैं तो अर्नेस्ट को ले जा रहे हैं, तो तुम थोड़े, थोड़ी देर बैठ के देखो। अंकल बोल रहे हैं that's all right, don't, don't mind me. अरे कोई बात नहीं, तुम ले जाओ। <clears throat> Don't mind me means I will not mind about it, या फिर ऐसा कोई बात नहीं है, तुम उसको ले जा सकते हो, ठीक है। तो आप आगे देखते हैं। Now look at here, father बोल रहे हैं हेल्प योरसेल्फ टू सिगरेट्स। अब उसके बड़े भाई है, अब दोनों भाई बड़े हो चुके हैं। Help yourself to cigarettes, points to box and table. बोले एक काम कर, तू यहाँ पे सिगरेट रखे हुए हैं, you can, if you want you can smoke from that packet. So यहाँ पे this one is the bad messages, this one is a bad message, but you know some kind, sometimes it's needed in order to represent the, um, play in an artist, मतलब in order to show the originality of the play, the performance have to play such type of roles, but actually it is a bad thing, ठीक है। जस्ट एज इन फिल्मों में, फिल्म में भी तुम देखे होंगे कि so many persons are smoking, but actually because of their character they have to do it, but it is a one kind of bad habit. So help yourself to cigarettes, point to box and, and table. Box के एक बॉक्स की तरफ, मतलब एक पैकेट सिगरेट की तरफ पॉइंट आउट करते हैं, which was lies on the table. Come on my boy, और अर्नेस्ट को बुलाते हैं, चलो बेटा आ जाओ, we must हरी, हम सबको जल्दी जाना है। अब यहाँ पे डायरेक्शन दिए गए क्या घटना हो रहे हैं। Goes out followed by Ernest, goes out followed by Ernest. Ernest, Ernest के साथ साथ उसके पिताजी भी बाहर चले जाता है। अंकल टेक्स सिगरेट, अंकल उसका अंकल टॉम जो है वो एक सिगरेट निकालता है, लिट्स अप, उसको जलाता है, and then examine report again, and उसके बाद फिर से उस रिपोर्ट कार्ड को पढ़ने लगते हैं। Whistling from time to time, whistling from time to time in surprise, और बीच बीच में रिपोर्ट कार्ड पढ़ते पढ़ते विस्लिंग कर रहे हैं, मतलब आ, अच्छा, and surprise in time, time to time in surprise, मतलब he Uncle Tom was totally surprised when he was examining the report card. जब रिपोर्ट कार्ड को एग्जामाइन कर रहे थे तब अंकल टॉम तो पूरा सरप्राइज हो रहे थे कि इतना नंबर कैसे लाए ये। एंटर्स मैरी, उसी टाइम क्या होता है, मैरी नाम का एक मैरी जो है एंटर करते हैं। मैरी कौन है? उसकी घर की नौकरानी है। मैरी एंटर्स करते हैं showing in a school boy, एक स्कूल बॉय के लेके आते हैं, हु वियर्स ग्लासेस, जो चश्मा पहने हुए हैं। He is about Ernest age, उसका एज कैसा है ना, अर्नेस्ट के जैसा ही, मतलब अर्नेस्ट के क्लासमेट होगा। तो मैरी जो है एक स्कूल बॉय को लेके आते हैं और स्कूल बॉय जो चश्मा पहने हुए हैं, he is about Ernest age, Ernest के एज के हैं। मैरी बोल रहे हैं I am sorry sir, sir माफ करना, माफ करिएगा, I thought the master was here, I am really sorry, मुझे लगा, मुझे लगा था कि मास्टर यहाँ पे है, मतलब मास्टर मतलब कौन, अर्नेस्ट फादर, ठीक है, हो सकता है वो बच्चा अर्नेस्ट के पिताजी से मिलना है। तो sir I thought the master was here, मुझे लगा कि मास्टर यहाँ पे है, यहाँ पे था, मतलब अर्नेस्ट फादर, लेकिन अर्नेस्ट फादर तो बाहर चले गए, अर्नेस्ट भी बाहर चले गए। अब अंकल बोल रहे हैं he is very bust just now, he is very bust just now, means he is very busy just now. Mary anything I can do, कुछ काम हो तो बताओ, क्या मैं हेल्प कर सकता हूँ, वो थोड़ा बिजी हो गए हैं अभी, अ, अगर कोई काम है मुझे बता दो। मैरी बोल रहा है I don't know sir, मुझे नहीं पता sir, what's the actual work. This young gentleman said he wanted to see Mister Ryland Smith और मास्टर अर्नेस्ट। इस young gentleman said he wanted to see Mister Ryland Smith और मास्टर अर्नेस्ट। ये मास्टर अर्नेस्ट से मिलना चाहते हैं या फिर उसके पिताजी मिस्टर रेलैंड स्मिथ से। ये जो यंग जेंटलमैन आए हैं, ये जो लड़का आए हैं, वो मुझे ये बोले सिर्फ said he wanted to see Mister Ryland Smith. Ryland Smith कौन है ना, अर्नेस्ट के पिताजी। वो अगर रेलैंड स्मिथ से मिलना चाहता है या फिर मास्टर अर्नेस्ट अगर होगा, मास्टर क्यों बोल रहे हैं अर्नेस्ट को, क्योंकि मालिक का बेटा मालिक ही हुआ ना, तो मास्टर अर्नेस्ट से मिलना चाहते हैं। अंकल बोले all right Mary, if I can help him I will keep him company till your master returns. हाँ कोई बात नहीं, अगर if I can not help him, अगर सब ओके कोई, कोई बात नहीं, if I can't help him मतलब अगर मैं उसको हेल्प नहीं कर पाया, मतलब if I can not solve his problem कि what was the actual why he wanted to meet Mister Ryland Smith और मास्टर अर्नेस्ट, अगर उसका प्रॉब्लम हम सॉल्व नहीं कर पाए तो हम एक काम कर सकते हैं, <laughs> I will keep him company, मैं उसको कंपनी दे सकता हूँ, मैं उसको साथ में उसके साथ बैठ सकता हूँ, थोड़ा उसका टाइम पास हो जाएगा, टिल योर मास्टर रिटर्न्स, जब तक आपके मास्टर रिटर्न ना करते हैं, मतलब अर्नेस्ट के।